नमस्कार साथियो आप सुभी का स्वागत है मेरे सी यूट्यूब चैनल सी अन्सी गुरू महेंदर वर्मा में और मैं महेंदर वर्मा हमेशा की तरह आज फिर आपके लिए एक बहुत ही भैतरिन वीडियो लेके आया हूँ तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेस करें और मेरे सोशल मीडिया नेटवर्क को जोइन करें ताकि कोई भी नया आने वाला वीडियो तो सबसे पहले आप लोगों तक जो है वो जानकारी पहुंच आए तो दोस्तों आज का जो वीडियो है वो बहुत ही इंपोर्टेंट आने वाला है ऐसे सातियों के लिए जो किसी इंडस्ट्री के अंदर वर्किंग करते हैं वीमसी मशीन के उपर और उनके लिए जो आज मैं वीडियो लेके आया हूँ कितने परकार के जो कटिंग टूल्स है वो वीमसी मशीन के अंदर हम लोग यूज करते हैं और जो मिलिंग कटर्स होते हैं वो कितने टाइप्स के होते हैं तो यह वीडियो बहुत ही इंपोर्टेंट है जहां भी आप इंट्रिवू देने के लिए जाओगे तो इस परकार क कटिंग टूल्स होते हैं उनके बारे में पूछा जाता है वीमसी मशीन के जो जितने भी मिलिंग कटर्स होते हैं उनके बारे में आपको पूछा जाएगा तो यह वीडियो अगर आप पूरा देखेंगे तो इस वीडियो को देखने के बाद में जहां भी आप इंट्रिव के अंदर वो पूछे जाएंगे तो वीडियो पूरी देखने के बाद में बहु सारे ऐसे स्वाल सा है आपसे मैं पूछूंगा वीडियो के अंत में तो दोस्तो इस वीडियो को पूरा देखे और अगर आपको ये वीडियो आपको पसंद आता है तो इस वीडियो को अधिक स cutting tools के बारे में तो दोस्तो वीडियो बहुत ही important है जैसा कि मैंने आपको बताया हुआ है तो दोस्तो VMC machine के जितने भी cutting tools होते हैं वो कैसे कार्य करते हैं इसके बारे में आप लोगों को purpose के लिए तो यहां पर देखिए cutting tool है यह कैसे कार्य कर रहा है इस प्रकार से बहुत सारे cutting tools होते हैं जो हम लोग VMC machines के अंदर use करते हैं तो चलिए दोस्तो हम लोग इसके आगे स्लाइड में आप लोगों को बताते हैं कि कितने प्रकार के जो है वो working हो सकते हैं तो दोस्तो देखिए जिस प्रकार से आप यहां पे देख रहे हो कि एक VMC machine का remove कर रहे हैं और finishing कर रहे हैं तो इस प्रकार से बहुत सारे से cutting tools होते हैं जैसे कि आप यहां पे देख रहे हो यह एक जह है वो five axis VMC machine है उसका cutting tool है और यह कि स instance 데के कि एक unequal जो पार उसके उबर working करे तो इस प्रकार के के जो cutters होते हैं जो cutting करते हैं material को इसके बारे में हम लोग सुमपूर्ण जानकर रिप्राप्ट करेंगे तो दोस्तो सबसे पहले आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं के types of milling cutter मेशीन के अंदर material को remove करने के लिए बहुत सारे प्रकार के milling cutters use होते हैं और इन सभी milling cutters का अलग अलग परपज होता है तो सबसे पहले हम लोग आज जानेंगे कि end mill cutter का क्या कार्या होता है यहाँ पर देखे हो आप यह है आपका end mill cutter का क्या कार्या होता है दूसरा बात करेंगे हम लोग face mill cutter face milling cutter जो है वो उसका क्या कार्या होता है और वो tool किस प्रकार से दिखता है दूसरा बात करेंगे side milling cutter side milling cutter क्या होता है wood rough cutter wood rough cutter क्या होता है thread milling cutter क्या होता है rough milling and milling cutter क्या होता है और oncave milling cutter क्या होता है और fly milling cutter का क्या कार्या होता है तो इधर वाली slides में मैंने आपको दिखाया हुए कि यहाँ पर सभी प्रकार के जो cutting tools है वो आपको दिखाये हुए है तो यहाँ पर देखिए यह आपका end mill cutter है और यहाँ पर आपका rough mill cutter है और यहाँ पर thread mill cutter है woodruff cutter है, ball cutter है और कौन के milling cutter है fly cutter है, और side milling cutter है और face milling cutter है तो यह सारे के सारे जो cutting tools है यह VMC machine या फिर हमारी milling machine के अंदर हम लोग इनका इस्टिमाल जो है वो कर सकते है तो हम लोग बिल्कुल बारी-बारी से एक-एक cutter के बारे में जानेंगे किस प्रकार से कारे होता है तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग बात करते है end mill cutter की तो दोस्तों end mill cutter जो होता है वो आपका किस प्रकार का cutter होता है और किस प्रकार से कारे करता है सबसे पहले हम लोग यह जानेंगे तो सबसे पहले हम लोग इसके material की बात करते हैं तो दोस्तों ज़्यादा तर अगर mass production जहां पर हो रहा होता है तो वहाँ पर इसका material होता है वो carbide का use किया जाता है और अगर मालो simple किसी workshop में या फिर आपका कोई भी छोटा सा कोई tool room type का है तो वहाँ पर जो है वो HSS यानि मतलब high speed steel के जो है वो end mill cutter को use किया जाता है तो इसके बहुत सारे parts होते हैं तो सबसे पहले इसके जो है वो body को जान लेते हैं तो देखिए इसके अंदर जो है वो इस परकार से चार जो है वो इसके अंदर teeth बने होते हैं अगर आप इसका बिल्कुल front से आप इसको देखोगे ठीक है तो इसके जो है वो अलग-लग types इसके जो parts हैं वो यहाँ पर मैंने show किया है तो इसकी जो है वो axis क्या है इसका center क्या होता है इसकी शेंक होती है यहाँ पर देखें यहाँ अगे इसके शेंक होती है और यह जो जितने इसके आगे की जो point बने होते हैं इनको हम लग cutting edge बोलते हैं और यहाँ पर जो है वो chips को रिमूप करने के लिए Flute बना उता है ओके और यहाँ पर देखें यह इसकी cutting length होती है यहां पर आप देख रहे हैं कि जहां पर यह जहां तक यह फ्लूट बने हुए यहां तक इसकी जो है वो कटिंग लेंथ होती है और यह इसकी जो है वो टोटल लेंथ होती है ठीक है और यह एंड टीथ गेस इसका होता है और यहां पर जो है वो इसका क्लिरेंस एंगल बना हो यसे मालो आप कोई एक गहरा जो है वो depth में अगर आप काटना चाहते हो ठीक है और आप जो है वो किसी surface को finish करना चाहते हो ठीक है और किसी side को finish करना चाहते हो कोई भी तो वहाँ पर जो है भी इसका use के जाता है तो अभी इसका मैं आपको use दिखाता हूं किस परकार से इसका use करना चाहते हो ठीक हैं और किसी भी सता को finish करना चाहते हो तो वहां पर इस परकार के City deals seller है उनका यूस किया जाता है तो इस वीडि़ियो के अंदर आप यहाँ अंदर एड़ से था हुआ मेटरियल को वह वो finish कर रहा है, तो finishing के लिए जो है इसका use किया जाता है, end mill cutter जो है वो काफी किफाइती होता है, और बहुत ज़्यादा इसका जो है वो metal को जो है वो अधिक से अधिक remove करने के लिए जो है, वो किया जाता है, तो ये आपका main कार्या होता है, end mill cutter का, आगे बात करते हैं, face mill cutter, तो दोस्तो face mill cutter का मतलब आप समझ गए होगे नाम से ही क्योंकि ये जो है वो face को finish करता है कोई भी plate होती है उसके face को finish करने के लिए जहाँ पर आपको material ज्यादा काटना है वहाँ पर जो है इसका उपयोग किया जाता है तो face mill cutter के अंदर दोस्तो VMC machine के अंदर जातर क्या होता ह कि insert वाले जो face mill cutter होते हैं उनका इस्तेमाल जातर किया जाता है क्योंकि इसके अंदर inserts लगी होती है कारवाइड की inserts होती है जो की एक heavy depth of cut ले सकती है और material को ज्यादा remove करती है और अधिक finishing आती है इसके लिए face mill cutter का use किया जाता है और इसके अगर inserts जो अगर खराब हो जाते ह तो उनको जो है वो change कर दिया जाता है और आपका जो mill cutter होता है वो जो है वो एक लंबे समय तक जो है वो चलता रहता है आगे बात करते हैं इसके working की तो यहाँ पर देखे अलग-लग type से जो है वो इसका working आपको दिखाया गया है तो देखे यहाँ पर एक mill cutter है यह किस परका से rotate हो रहा है और इसके अंदर जो insert है वो किस परकार से जो है वो लगे हुए है और सेकंड वीडियो में आपको दिखाया गया है कि यहाँ पर देखे यह एक जो है वो face mil cutter है और किस परकार से जो है वो कोई plate का जो है वो face clean कर रहा है इसके अंदर जो है वो inserts लगे हुए और insert किस परकार से material को remove कर रहे हैं यहां पर आप यह देख रहे हो उसके बाद में दोस्तों यहां पर आप देखे कि किस परकार से एक heavy cut काट कर रहा है काफी कट लेने के बाद में इपने कर देखें है उपियोग मात्रा के अंदर डेप्टोप कट लेकर के और किसी प्लेट के पूरे सरफेस को जो है वो फिनिश करने के लिए यूज के जाता है यहाप आप देखे इसके अंदर भी देखे इस परकार से मेटरियल को काटते हुए आगे से फिनिशिंग करता हुआ जा रहा है तो यह हमारा जो है वो फेस मिलिंग कटर हुआ आगे बात करते हैं दोस्तों साइड मिलिंग कटरिंग साइड मिलिंग कटर जो होता है इसका जो मेन कार्या होता है दोस्तों वो क्या होता है इसके बारे में समझे सबसे पहले हम लोग इसके जो है ब्रेजिंग के कुछ इंसर्स लगे होते हैं ब्रेजिंग इंसर्स भाले बी आते हैं और इंसर्स भाले ओने भी जो है इसके अंडर हम लोगरB pó करते हैं और यह जो cutter होता है यहाँ पर देखी किस परकार से मेट्रियल के अंदर जो है वो जा करके इसका उप्योग कहां पर होता है देखिए इसका उप्योग होता है किसी शाफ्ट के अंदर कोई भी कीवे काटना होता है तो कीवे काटने के लिए भी इसका उप्योग किया जाता है और यहां पर आप देख रहे हो, कि यह जो आपका, side milling cutter होटा है, इसके अंदर आपके insert हैं, वो भी आपके use हो रहे हैं, और यहां पर जो है, ब्रेजिंग केऴे जो inserts हैं, वो भी आप जो है, इसके अंदर use कर सकते हैं, तो दोस्तों समझ गया होंगे, तो यहाँ पर आप देखते हैं किस फ्रकार से ह्रूडाफ कटर रहा है ऐसके लिए तो इसके लिए यह woodruff cutter क्रम बहुत सरी जिगाह पर बहुत किआ पर इस Kings के साथ को आपका उसके बाद में दोस्तों बात करते हैं thread milling cutter तो thread milling cutter का भी एक बहुत ही important role हो रहता है अगर आप VMC machine के अंदर thread काटना चाहते हो external thread और internal thread तो आप जो है वो thread mill cutter के द्वारा जो है वो असानी के साथ में thread आप जो है वो काट सकते हैं तो यहाँ पर दोस्तों देखें मैं आपको बताता हूँ thread milling cutter द्वारा चूड़ी काटने के लिए design के एक उपकरण अलग अलग है thread milling cutter या या आंतरिक बाहरी या internal thread बनाने के लिए शक्षम बनाता है तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक thread milling cutter है यह जो अंदर से जो है वो VMC machine के अंदर आसानी के साथ में चूड़ी को काट सकता है एक बड़े से hole के अंदर एक इस पतले से thread milling cutter के द्वारा आप आसानी के साथ में चूड़ी काट सकते हैं और यहाँ पर देखिए यह thread milling cutter दिखाया गया है यहाँ पर आप बार से भी जो चूड़ी है milling machine के अंदर आसानी के साथ में काट सकते हैं तो यहाँ पर देखिए कि किस परकार से यह जो आप देख सकते हैं यहाँ पर इस वीडियो के अंदर आपको दिखाया गया कि इसकी जो चूड़ी है वो आपका milling cutter जो है आप rough से समझ गयोंगे कि इसका जो है वो main कारे क्या होता है कि अगर आप जहां पर बहुत ज़्यादा heavy cut लेना चाहते हो और जहां पर आपको अधिक मतलब जो है वो material को काटना हूँ वहाँ पर आप जो है वो rough end mill cutter का जो है वो इस्तिमाल किया जाता है तो यहाँ पर देखिए इसका main कारे क्या है rough end mill cutter जिन हम hog milling cutter के रूप में भी जानते हैं ठीक है का यह है hog mills के रूप में भारिष संचालन के दोरान बड़ी मातरा में सामगरी को जिल्दी से निकालने के लिए किया जाता है tooth design थोड़ा सा कोई कमपन नहीं होने नेता है लेकिन एक खुर्दरी finish छोड़ता है corner radius and mills में एक गोलाकार धार होती है इसका उपयोगता के जहाँ एक विशिश्टरी जाकार की object होती है कहने का मतलब यह है कि यह एक जो है वो एक roughly material को काटता है ठीक है थोड़ी सी roughness छोड़ेगा वो उसके बाद में आप finishing का tool लगा करके finish कर सकते हो जहाँ पर एक भारी मातरा के अंदर अगर आपको कोई material को remove करना है वहाँ पर इसका जो है वो इस्तेमाल किया जा सकता है तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि किस परकार से एक जल्दी से जो है वो अगर आप काम करना है तो यहाँ पर कितना बड़ा एक heavy cut लिया गया है तो heavy cut जो है वो आसानी के साथ में material को remove कर देता है ठीक है तो यह जो thread mill cutter का जो main working of rough mill cutter का जो main का रहा है देखे किस परकार से फटा फट जो है वो material को remove कर रहा है आगे बात करते हैं कोन cave milling cutter कोन cave milling cutter का जो है वो use किस लिए किया जाता है इसका उपयोग बहुत ही जो है वो important जो आपकी working होते है वहाँ पर किया जाता है देखिए आप इसके अंदर shape को देख सकते हैं यहाँ पर देखिए यह इसके अंदर एक radius वाली shape बनी हुई है और यहाँ पर दोनों side में जो है वो teeth बने हुई है special purpose के लिए इनको use किया जाता है देखिए अगर कोई भी material है उसके जिसे इदर वाली side से right hand side and left hand side से आपको material को काटना है और बीच में से आपको गुलाई देना है तो उसी की shape का जो है वो आपको milling cutter का इस्तेमाल जो है वो करना होगा और यहां से देखिए side से radius है और यहां से material कट रहा है वो बीच में से finishing हो रहा है तो यहां पर इस परकार के जो milling cutter है उनका use के जाएगा बीच से अगर आपको कोई radius काटना है तो इस परकार का जो आप यहां पे concave milling cutter use करने है इस परकार का milling cutter का आपको जो है वो इस उपकरण का अंति उपकरण ब्यास से आदे के ले बराबर पून्टृजा के साथ जमें है तो दूस्तों इसका मतलब हो गया कि इसके आगे जो वो बॉल बनी होती है तो इसका जो मेरे कारिय वह क्या होता है वो मैं आपको दिखाने मा लänger कि bowl milling cutter का जो main कारे है वो क्या होगा तो यहाँ पर देखिए या तो अंदर से आपको इस परकार से कोई भी radius बनाता हुआ कोई भी अगर कोई material finish करना है तो वहाँ पर आपको जो है वो इस bowl के according आपको tool selection करना होगा और जो है वो अंदर से material को जो है वो remove कर देगा ठीक है और देखें यहां पर पहले rough cutting हो चुक है उसके बाद में बोल मिलिंग कटर के द्वारा जो है वो अंदर से material को radius के according जो है वो जितनी उसकी radius है उसी के अधार पर जो है वो material को अंदर से जो है वो clean किया जा रहा है ठीक है और यहां पर देखें अगर कोई radius में अगर कोई आपका क कोई भी इस परकार से कुछ खांचा कटा हुआ है तो वहां पर बोल का जो radius है उसी के अधार का जो टूल है वो आपका यूज के जाएगा तो अंदर से जो है वो finishing कर सकता है आसानी के साथ में तो यह आपका जो है वो ball milling cutter का में कार्या हो गया है तो उसके बाद में बात कर करते हैं हम दोसको fly cutter की तो fly cutter की समाने प्रिबाशा एक single point cutting tool के लिए एक tool holder है जो एक निश्चित वर पीस की सता पर एक circle में tool को sweep करता है पारम पर एक single point खराद उपकरण की वीपरण उपकरण का कर जो है वो काम करता है तो इसका जो fly cutter होता है वो fly cutter कैसे कारे करता है तो तो इसका जो है वो बहुत सारी जगा पर उपयोग किया जाता है देखी यहां पर इदर वाली side में कोई भी tool लगा नहीं हुए और उदर वाली side में यहां पर देखी एक गोल गोल घूमते हुए धीरे धीरे अंदर से कोई भी radius के अंदर कोई भी material को finish करना है तो उसके material को finish कर दिया जाता है तो यह आपका fly cutter हो गया ठीक है तो दोस्तों इसके बाद में मैं आप से पूछता हूँ कुछ स्वाल जिसा कि मैंने वीडियो के शुरू में आपको बताया था तो दोस्तों मचीन में आपको किस परकार के जो tool है वो किस इस्तिमाल के जाते हैं नहीं जो है वो comment में आपको लिखना है दूसरा है वीम सी मचीन में कितने एक्सिस होते हैं वीम सी मचीन के एक्सिस तो एक्सिस के बारे में बताना आपको एक होता है आपका x-axis दूसरा होता है आपका z-axis ठीक है तो इन में से आपका कौन सा सही है वो आपको answer comment में लिखना तीसरा question आपका twist drill का lip angle कितने degree का होता है तो यहाँ पर जो सही answer जो आपको लगे वो आपको comment में लिखना है 100 degree या फिर 118 degree उसके बाद में बात करते हैं ATC क्या होता है तो ATC का मतलब होता है जो भी आपको यहाँ पर दो option दिएगे है automatic tool control और automatic tool changer तो जो भी आपको question सही लगेगा उसका answer आपको जो है वो comment में देना है तो दोस्तो मेरे द्वारा वीडियो आपको बताया गया है इसके बारे में आपने मेरे को comment करके बताना है कि वीडियो आपको कैसा लगा और ऐसी अधिक वीडियो देखने के लिए जो है वो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें तो कोई भी नया आने वाला वीडियो तो सबसे पहले आपके पास जानकारी पहुंझ जाए तो दोस्तों बदबद धन्यवाद नमस्कार